नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। मैं करुणा आज ये वीडियो लेकर आई हूँ ट्वेल्थ क्लास के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र। तो मैं पहले भी बता चुकी हूँ, समकालीन कलाकार हम कहते हैं उन आर्टिस्ट को जो आर्टिस्ट आज की डेट में भी कला के क्षेत्र में बहुत से प्रयोग कर रहे हैं, और या फिर उन आर्टिस्ट को जो अभी जल्दी में ही जिनकी मृत्यु हुई है। ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा पुराने कलाकार को हम समकालीन कलाकारों की श्रेणी में नहीं रखते। आधुनिक कलाकार कला के क्षेत्र में वो सभी कलाकार हैं जिन्होंने बंगाल शैली में काम किया और उसके बाद के आर्टिस्ट, यानी बंगाल शैली के बाद के आर्टिस्टों को बोल दिया जाता है आधुनिक कलाकार। और बंगाल शैली हमारे यहाँ कब आई? बीसवीं शताब्दी में, यानी बीसवीं शताब्दी के बाद के कलाकार आधुनिक कहलाए, जिन्होंने पारंपरिक रूढ़िवादी कला को एक तरह से छोड़ दिया और त्याग दिया। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर आई है बेटा, छापा चित्र। आपने अभी तक चित्रों को पढ़ा, ठीक है, अब आप पढ़ेंगे छापा चित्रों को और छापाकारों को। ठीक है, अब छापा चित्र क्या होते हैं? चित्र और छापा चित्र में बस इतना सा अंतर है कि चित्र कलाकार एक बारी में एक ही बना पाता है, लेकिन छापा चित्र कलाकार एक बारी में कई बना सकता है। और कैसे बना सकता है? तो वो क्या करेगा कि किसी स्टेंसिल के माध्यम से उस चित्र का एक प्रिंट, फिर दूसरा प्रिंट, फिर तीसरा प्रिंट, ऐसे करके वो प्रिंट निकालते जाएगा। लेकिन वो कितने प्रिंट निकाल पाएगा, कितने छापा चित्र बना पाएगा, वो डिपेंड करेगा उस स्टेंसिल पे। ठीक है, अगर वो स्टेंसिल मजबूत होगा तो ज़्यादा प्रिंट निकलेंगे और कम मजबूत होगा तो कम छापा चित्र निकलेंगे। अब स्टेंसिल कौन-कौन से होते हैं और कब ये छापा चित्र हमारे अस्तित्व में आए? तो छापा चित्रों की सबसे पहली, मतलब छापा चित्र बनाने की जो सबसे पहली विधा थी, तकनीक थी, वो थी वुडकट। ठीक है, और ये वुडकट जो थी सबसे पहले कहाँ आई? चीन में आई, और चीन के बाद फिर हमारे यहाँ यानी भारत में भी आई। फिर वुडकट के बाद इंटेगिलियो, ली, इंटेगिलियो से पहले तो खैर लीनो आ गया, लीनो के बाद लिथोग्राफी आ गया। लीनो कट, लीनो एक रबड़ की शीट होती है, लिथोग्राफी एक पत्थर होता है जिस पे चित्रकार अपने चित्र को, मतलब छापाकार अपने चित्र को मतलब बनाता है और फिर उसके बाद उससे प्रिंट लेता है। इसके बाद इंटेग्लियो, इंग्रेविंग, एचिंग, ऑफसेट प्रिंटिंग, स्क्रीन प्रिंटिंग और ये सारी चीज़ें छापा चित्र में आती गई, आगे आगे बढ़ती गई। तो क्योंकि आप ट्वेल्थ लेवल पर हैं तो हमें इन सब चीज़ों को बहुत ज़्यादा डीपली से नहीं जानना है, हमें सिर्फ क्या जानना है कि छापा चित्रण की विधा भी होती है। अब आगे आप कोई चित्र पढ़ोगे और उस चित्र में ये देखोगे कि भाई इसको एचिंग तकनीक से बनाया गया है, तो आप ये बोलोगे एचिंग एक नया सा वर्ड हो जाएगा। तो ये एक छापा कला की तकनीक है, etching, intaglio, engraving, lithography, linocut. तो आपको सिर्फ ये नाम पता होने चाहिए, ठीक है। ये काम कैसे करता है ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो अब थोड़ा सा हम छापा कला के बारे में पढ़ लेते हैं। मैंने वर्बली जो बताया है वो तो है ही, और हम देख लेते हैं। तो एक समय था जब हम किसी कलात्मक कार्य की प्रतिलिपि या नकल नहीं बना पाते थे। ठप्पा विधि प्राचीन काल से ही सिक्के व मोहरे बनाने के लिए प्रयोग में लाई जाती थी, लेकिन इस तरह के कार्य को ललित कला यानी कि पेंटिंग्स में या फिर मूर्ति कला में शामिल नहीं किया गया था। हालांकि छापा चित्रकला का नवीन विकसित रूप है जो रेखाओं पर आधारित है। ये रेखाएं किसी मजबूत, अब आप देख लीजिए छापा कला किस पर आधारित है। अगर आपसे छापा कला के बारे में पूछा जाए, विशेषता पूछी जाए, तो ये रेखाओं पर आधारित है। ये रेखाएं किसी मजबूत चिकनी सतह, जो कि लकड़ी भी हो सकती है, धातु हो सकता है, कठोर कागज होता है या कोई अन्य पदार्थ भी हो सकता है, उस पर मन चाहे आकार व रूप के रूप में उकेरी जाती हैं। फिर छाप बनाने वाली विधि से कागज, कपड़ा या अन्य किसी सतह पर उसकी छाप लेकर छापा चित्र तैयार किए जाते हैं। यह विधि तब भी महत्वपूर्ण है जब इसे हम किसी छाप की एक से अधिक प्रतियों की हमें आवश्यकता हो। अगर हमें सिर्फ एक प्रति की ज़रूरत है तो हम चित्र बना लेंगे, लेकिन हमें ज़्यादा प्रतियां चाहिए तो हमें छापा चित्र तैयार करने पड़ेंगे। आवश्यक प्रतियां प्राप्त करने के बाद उसकी मूल प्रति को नष्ट कर दिया जाता है। किसी कलात्मक कार्य, सुलेखन कार्य या कृति की सामान्य कागज पर छाप लेना एक तरह की यांत्रिक विधि है। सबसे पहले किसी कलाकार द्वारा एक कठोर चिकनी सतह पर रेखाओं का मन चाहे आकार में जाल बनाया जाता है, जिसे ब्लॉक, स्क्रीन या नेगेटिव कहा जाता है। यह चित्र, यह किसी चित्र की मूल प्रति होती है। उसके बाद कागज या अन्य किसी सतह पर एक यांत्रिक प्रक्रिया द्वारा इसकी छाप ली जाती है। रेखाओं को उकेरने, जाल बनाने के लिए कलाकार तांबे का प्रयोग करता है, जिंक का, पॉलीमर प्लेट का प्रयोग करते हैं। लिथोग्राफी का जो पत्थर है, एल्युमिनियम या पॉलीमर, इसका प्रयोग वो कर सकता है। वुडकट के लिए लकड़ी पर रेखाओं द्वारा चित्र उकेरा जाता है। लीनोकट, जो कि मैंने बताया कि एक रबड़ की, मोटी रबड़ की शीट होती है, उसमें हम लिनोलियम का प्रयोग करते हैं।
स्क्रीन PAINTING जो कि छापा कला की एकदम नवीनतम खोज है या कि बिल्कुल ही नई तकनीक है, इसके लिए हम प्रयोग में लाते हैं सिल्क का या सिंथेटिक कपड़े का। बेटा ये तो था छापा कला। अब हमारे सिलेबस में जो चित्र हैं, तो हमारे सिलेबस में चित्र है बच्चे, और ये बच्चे चित्र के चित्रकार हैं somnath_hore, और इस चित्र को इंग्लिश में बोला जाएगा दी चिल्ड्रन, ठीक है। और इस चित्र को somnath_hore ने बनाया है 1955 से लेकर 70 ईस्वी के बीच, और इस चित्र की श्रेणी रखी गई है समकालीन आधुनिक काल। इस चित्र को छापा कला की एचिंग और एक्वाटिंट विधि से बनाया गया है। तांबे की प्लेट पर इस चित्र को उकेरा गया है। जैसा कि एचिंग और एक्वाटिंट में मोस्टली तांबे की प्लेट ही प्रयोग में लाई जाती है। और ये वाला चित्र अगर आज आप देखना चाहते हो तो आप चले जाओ राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, यहाँ पर आपको ये चित्र मिल जाएगा देखने के लिए। तो पहले इस चित्र को ही देख लेते हैं। तो देखिए ऐसा दिखता है ये चित्र। इस चित्र में एक महिला और तीन बच्चे दिखाए हैं। महिला और तीनों बच्चों की शारीरिक संरचना एक कंकाल की तरह यहाँ पर दिखाई है, मतलब कि ये भूख से, गरीबी से, वेदना से सताए हुए हैं, ठीक है। और इनके साथ ही एक दूसरी महिला दिखाई गई है। उस महिला के पहनावे से लगता है कि वो संभ्रांत अमीर घर की महिला है। मतलब यहाँ पर दो क्लास के लोग दिखाए गए हैं, एक गरीब और एक अमीर। एक इतना गरीब है कि उसके पास खाने के लिए भी नहीं है और दूसरी के पास अच्छा खासा पैसा चित्रकार ने यहाँ दिखाने का प्रयास किया है, ठीक है। अब वो महिला उन लोगों की ओर देखते हुए या तो सहानुभूति नज़र से देख रही है या तो वो थोड़ा उनसे हेजिटेट हो रही है, है ना। इस तरह का भाव चित्रकार ने इस चित्र में दिखाया है। चित्र में कहीं पर भी आपको काले और सफ़ेद के अलावा तीसरा रंग नहीं देखने मिल रहा, यानी चित्रकार ने सिर्फ दो रंगों से इस चित्र को समेट दिया, ठीक है। रेखाओं का बहुत अच्छा प्रयोग किया है। तो इस चित्र के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो काले और सफ़ेद रंग की निक्षारित रेखाओं के सहारे इस विशिष्ट चित्र को तांबे की कठोर सतह पर somnath_hore ने 1955-70 ईस्वी में बनाया। उनकी इस रचना में भुखमरी, कुपोषण, शोषण के शिकार एक गरीब प्रकार, परिवार के संघर्ष व वेदना को दिखाया गया है। इस चित्र में तीन दुर्बल बच्चे और उनकी माँ को दिखाया गया है। बच्चों के चेहरे विकृत बनाए गए हैं। विकृत मतलब टेढ़े मेढ़े, है ना, जो कि क्योंकि हड्डियां ही हड्डियां हैं तो चेहरे पर कहाँ से ही सुंदरता दिखेगी, विकृति ही नजर आएगी। कमजोर शरीर से झांकती हुई पसलियां, कुपोषित फूले हुए पेट, झुकी हुई आंखें, दीनहीन दशा उनकी दिख रही है।
उनकी माँ जो स्वयं भी दीनहीन व कुपोषित है, अपने बच्चों के कंधे पर हाथ रखकर उन्हें ढांढस बंधाने का प्रयास कर रही है। एक लड़की उनकी ओर संभवतः दया भाव से देख रही है। चित्र में समतल सतह पर सफेद व निक्षारित भाग को काली रेखाओं के द्वारा दिखाया गया है। तो ये तो था आपका चित्र, बच्चे की चित्रकार ने उसमें क्या ही दिखाया है। अब आ जाते हैं somnath_hore के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो चित्रकार somnath_hore का जो जन्म हुआ वो 1921 में हुआ, चटगांव जो कि बांग्लादेश में पड़ता है वहां पर हुआ। और ये एक ऐसे कलाकार थे जिन्होंने खुद ही कला की शिक्षा ली, मतलब इन्होंने किसी स्कूल कॉलेज से नहीं सीखा, ये खुद ही कलाकार थे और इन्होंने अपनी कला में धीरे-धीरे सुधार किया, है ना। ऐसे कलाकारों को बोलेंगे स्वप्रशिक्षित प्रतिभा संपन्न कलाकार। इसके अलावा somnath_hore के जितने भी चित्र हम देखेंगे उन्होंने उन चित्रों में क्या दिखाया है? अकाल, भुखमरी, युद्ध, गरीबी। अधिकतर उनके सारे चित्र कंकाल बेस ही बने हुए हैं, मतलब हर चित्र में उन्होंने इसी तरह से गरीबी को या कंकाल के रूप में ही उस अवस्था को चित्रित किया है। और क्या है उनकी कृतियाँ? जैसे 1943 में उन्होंने बनाया बंगाल के भयंकर अकाल को, 1971 में बनाया उन्होंने भारत और पाकिस्तान का युद्ध, और 1975 में बनाया उन्होंने वियतनाम में जो युद्ध हुआ था उसके अंतर्गत उन्होंने चित्र कैसे बनाए? तो मानवता के विरुद्ध हो रहे अपराधों को या उससे जो परिस्थितियां उत्पन्न हो रही हैं, वेदनाएं उत्पन्न हो रही हैं, उन्होंने उनको चित्रित किया। यही उनके चित्रों के विषय थे। उनके चित्रों में क्या देखने मिलेगा? जितने भी मानव मिलेंगे या पशु आकृति मिलेंगी वो कंकाल के रूप में मिलेंगी, जैसा कि मैंने आपको बताया भी है। सोमनाथ ने अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति के चलते चीनी काष्ठ चित्रकारी, यानी उन्होंने चीनी के बर्तनों पर भी, आ, चित्रकारी की है, लकड़ी वालों पर। उन्होंने लीनो कट भी किया है, यानी लीनो कट से भी छापा चित्र बनाए हैं। उन्होंने बहुरंगी काष्ठ उत्कीर्णन भी किया है, ईंटे गिलियो चित्र भी उन्होंने बनाया है। ये कलकत्ता के कॉलेज ऑफ आर्ट में तथा ड्राफ्टमैनशिप के प्रधा-, प्राध्यापक भी रहे हैं। और दिल्ली के कॉलेज ऑफ आर्ट, देखो बहुत बड़ा कॉलेज है दिल्ली में कॉलेज ऑफ आर्ट, इसके छापा कला विभाग के विभाग अध्यक्ष भी रहे हैं, यानी कि एचओडी भी रहे हैं। इसके अलावा महाराजा सयाजीराव विश्वविद्यालय बड़ौदा तथा कला भवन शांति निकेतन के निरीक्षक भी बने। और उनके चित्रों में हमें क्या दर्द देखने को मिलता है, और कौन सा दर्द? जो लगभग इन्होंने महसूस किया अपने पूरे जीवन में।
अब somnath_hore की प्रमुख कृतियाँ के कृतियों में क्या बनाते थे वो तो जान लिया, लेकिन कौन सी हैं? तो सबसे पहला birth of a rose, dream, standing girl in grief, refugees, uncalled beggar family and the children. The children वही वाली जिसको हम पढ़ रहे हैं। इनकी इन रचनाओं में उन्हें कई राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिले हैं। तो दोस्तों ये है आपका समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र का पहला चित्र और उनके चित्रकार, यानी कि छापा चित्र और छापाकार। तो बेटा इसके बाद वाली वीडियो में आप इस चैप्टर से संबंधित बाकी के तीनों छापा चित्र और तीनों छापा कलाकारों के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो बेटा मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को भी ज़रूर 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 सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि इस तरह की और वीडियोस भी आप देखते रहें और मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता रहे।